नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, ये जो मार्च महीना है, हर किसी साल का मार्च महीना जो होता है, Kerala में जितने भी लेबर या मिस्त्री काम करने के लिए जाता है ना, कोई भी खाली हाथ नहीं आता है। आता है तो भर भर के पैसा लेके आता है दोस्तों। इस टाइम अगर आप लोग दिल्ली में है, मुंबई में है, चेन्नई में, गुजरात में या फिर Kerala में, तो इस बात को दोस्तों आप लोग जानता है कि Kerala एक ऐसा राज्य है जहां में बहुत पैसा होता है लेबर का और मिस्त्री का। और खास करके दोस्तों अगर आप लोग मार्च महीना में, इस महीना में Kerala रहेंगे तो आपको कितना पैसा कमाई होगा अगर आप लोग लेबर क्लासिक है या फिर मिस्त्री का काम करता है। तो दोस्तों लेबर जो मिस्त्री का काम है ना, Kerala में मार्च महीना में इसलिए ज़्यादा होता है क्योंकि Kerala में जो Kerala है उस जगह पर बहुत ज़्यादा बारिश होता है, पहाड़ी इलाका है तो वहाँ पर बारिश बहुत ही ज़्यादा होता है। और मार्च महीना की शेष में, मार्च मतलब मार्च महीना की अंत में अप्रैल महीना जब गिर जाएगा तब पानी स्टार्ट हो जाएगा। और अगर इतना पानी स्टार्ट होगा कि Kerala में भयानक पानी स्टार्ट होगा, तब भैया कोई काम टाम नहीं होगा, बहुत ही ज़्यादा काम होगा तो काम होगा दोस्तों। लेकिन इस टाइम मार्च महीना में अगर किसी चौक पर आप लोग जाएंगे तो चौक पर भी दोस्तों बहुत ज़्यादा काम होता है, क्योंकि चौक जो होता है वहाँ लेबर का दोस्तों हजार से लेकर बारह सौ रुपया तक मिल जाता है। और मिस्त्री का दोस्तों इस वक्त पंद्रह सौ रुपया भी मिल जाता है दोस्तों मिस्त्री का वर्क में। क्योंकि मैंने पहले Kerala से जुड़ी बहुत ज़्यादा वीडियो बनाया था दोस्तों, जहां पर एक एक चीज़ दोस्तों आपको बारीकी से मैंने समझाया था कि किस टाइम आपको जाना चाहिए दोस्तों। तो इस टाइम अगर आप लोग मिस्त्री का काम करेंगे कॉन्ट्रैक्टर के अंदर पर, अगर आपका कोई ठेकेदार है तो ठेकेदार के अंदर पर काम करेंगे तो आपको दोस्तों लगभग अराउंड बारह सौ रुपया मिलेगा। और अगर आप लोग छुट्टा काम करेंगे, मान लीजिए कि मैं एक मिस्त्री हूँ तो मैं कोई भी ठेकेदार का काम नहीं करता हूँ, सुबह खाना बना के चौक में चले जाता हूँ और जाने के बाद दोस्तों कोई अगर चौक से मुझे ले जाएगा काम करने के लिए, क्योंकि एक चीज़ है, चौक से अगर आप लोग काम पर जाएंगे घर के मालिक के पास तो उस सिचुएशन पर आपको दोस्तों बहुत ज़्यादा काम नहीं मिलता है। क्योंकि चौक पे जो काम पे जाता है, चौक से जो मालिक का पास काम पे जाता है तो उन लोगों को थोड़ा थोड़ा काम करना होता है और पैसा पंद्रह सौ रुपया भी मिल जाता है। और अगर आप लोग मान लीजिए दोस्तों इस टाइम में अगर किसी चौक पर जाएंगे या फिर कॉन्ट्रैक्टर के अंडर पर काम करेंगे और कहेंगे कि भैया जो एक दिन का काम होता है वो काम अगर आप लोग कहेंगे कि इस काम को हमें ठेका दे दो और इसका दो हाजिरी दो हाजिरी में ठेका दे दो, हम लोग दिन रात करके चला जाएंगे, तो इस सिचुएशन में आप लोग बहुत ज़्यादा पैसा कमाई कर लोगे। यहाँ तक कि पचास हजार रुपया एक मिस्त्री का भी हो जाता है अगर वो मिस्त्री बहुत काम करता है तो। और लेबर का दोस्तों अराउंड हो ही जाता है। अगर आप लोग पर डे डेली अगर आप लोग चौक से काम करेंगे तो तीस हजार रुपया आपका महीना हो जाएगा दोस्तों। और अगर आप लोग कॉन्ट्रैक्टर के अंडर पे काम करेंगे तो पच्चीस हजार रुपया ऐसे ही मान के चलो हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों अगर आप लोग मान लीजिए बारह महीना काम करने से अच्छा है दो तीन महीने ही काम कर लो, क्योंकि मैंने हर एक वीडियो पर बताया कि जनवरी, फरवरी, मार्च ये जो तीन महीना होता है, इन तीन महीनों में Kerala में सबसे ज्यादा काम होता है। अगर आप लोग जून जुलाई महीना मास जो महीना होता है, जून या फिर जुलाई महीना में Kerala जाएंगे काम करने के लिए, तो उस टाइम Kerala में ना तो ज़्यादा आपको काम मिलेगा और ऊपर से आपका घाटा भी हो जाएगा। क्योंकि यहाँ तक कि ऐसा लेबर भी होता है कि घर में पाँच हजार रुपया खर्चा करके Kerala में सीधा चला गया काम करने के लिए, और Kerala जाने के बाद काम का कोई अता नहीं, कोई पता नहीं, ऊपर से बिन बुलाया मेहमान, जो बारिश है पर डे बारिश हो ही जाता है दोस्तों, उस सिचुएशन में आपका बहुत घाटा हो जाता है। तो मेरे भाई अगर आप लोग इस टाइम जाना चाहता है तो Kerala में जा सकता है, लेकिन बहुत दिन तक नहीं गया, एक महीना के अंदर दोस्तों Kerala में फिर बारिश स्टार्ट हो जाएगा, और इतना बारिश स्टार्ट हो जाएगा भयंकर दोस्तों, क्योंकि पिछले साल में Kerala में इस टाइम था तो मार्च महीना की लास्ट में, जैसे कि अप्रैल महीना <clears throat> अप्रैल महीना की पंद्रह तारीख तक अगर आप लोग घर में आ जाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल चार महीना अगर काम कर लेंगे Kerala में एक मिस्त्री होकर, तो दोस्तों आपको खाना पीना खा के एक लाख बीस तीस हजार रुपये आप लोग घर पर लेके आएंगे, कोई भी समस्या नहीं होगा। अगर लेबर भी है तो लेबर का भी बहुत ज़्यादा पैसा है, लेकिन अगर आप लोग काम नहीं करेंगे, ऊपर से दोस्तों ज़्यादा पैसा खर्च कर देंगे, एक दिन काम करेंगे दो दिन बैठ के रहेंगे, तो उस सिचुएशन में आपका कुछ भी नहीं होने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो से जुड़े आपके मन में कोई भी डाउट है तो सीधे हमें संपर्क करना, आपके एक एक सवालों का जवाब जरूर देंगे।